नमस्कार, मेरा नाम नीतीश है और आप देख रहे हैं breaking news with Nitish. YouTube पर एक ऐसा डिजिटल प्लेटफॉर्म जहां पर हम आपको internal security, strategic affairs, defence और इन्वेस्टिगेशन से जुड़ी तमाम एक्सक्लूसिव खबरें दिखाते हैं। ऐसी खबरें जो आपको ना तो किसी टीवी चैनल पर नजर आएंगी और ना ही किसी वेब पोर्टल पर ही। जी हां, आज जिस खबर के साथ, जिस एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग news के साथ हम आपके सामने मुखातिब हुए हैं, वो खबर CBI से है। देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी, सबसे प्रतिष्ठित जांच agency, state of the art building Lodhi road स्थित आप CBI का जो हेडक्वार्टर्स है, जहां एक महिला से 24 सितंबर को छेड़छाड़ की और उसके साथ बदसलूकी की घटना होती है CBI प्रीमिसेस में, उसी की ये बिल्डिंग है, वही CBI हेडक्वार्टर्स है जो कि आप फिलहाल स्क्रीन पर देख रहे हैं। State of the art CBI building. जी हां, ये लोधी रोड स्थित CBI का हेडक्वार्टर्स है, जहां 24 सितंबर को एक महिला से बदसलूकी की घटना होती है। CBI ने इसमें कार्रवाई भी की है, लेकिन बावजूद इसके CBI की कार्रवाई पर सवाल उठ रहे हैं। CBI की कार्रवाई पर सवाल उठने की वजह यह है कि 24 तारीख को यह घटना होती है, 24 सितंबर को, और CBI को इस मामले में एफआईआर दर्ज करने में 5 दिनों का वक्त लग जाता है। जी हां, 29 तारीख को, 29 सितंबर को घटना के 5 दिनों के बाद CBI इस मामले में एफआईआर दर्ज करती है और 3 अक्टूबर को इस मामले में जो आरोपी है वो CBI के बैंक फ्रॉड और सिक्योरिटी सेल का एक हेड कांस्टेबल है, तो उसको 3 अक्टूबर को गिरफ्तार कर लिया जाता है और बाद में उसे नौकरी से बर्खास्त करने की सिफारिश भी कर दी जाती है CBI की तरफ से। लेकिन उसके बाद भी CBI की कार्रवाई पर सवाल उठने की वजह क्या है, इसी बारे में हमने CBI से भी जानने की कोशिश की। मैंने खुद CBI प्रवक्ता से 2 सवाल पूछे। मेरा पहला सवाल यह था कि क्या CBI हेडक्वार्टर्स में ये जो घटना घटी है उसमें CBI का जांच करने का जुरिस्डिक्शन बनता है क्या, क्योंकि इस मामले में जो एफआईआर है वो CBI की anti corruption branch Delhi unit ने एफआईआर दर्ज की है। दूसरा मेरा यह सवाल था कि आखिर CBI को 5 दिनों का वक्त इतने संवेदनशील मामले में एफआईआर दर्ज करने में कैसे लग गया। ये सवाल हमने CBI प्रवक्ता से पूछे थे। 4 दिनों का वक्त हो चुका है, लेकिन CBI प्रवक्ता की ओर से, अ, मुझे कोई जवाब नहीं दिया गया है। इसके बाद मैंने जो कानून के जानकार हैं, जो वकील हैं, उनसे बात की। अ, जो ब-, मैंने बात की वो, अ, CBI के ही केस से जुड़े एक वकील हैं जो आरोपियों के वकील रहे हैं, मतलब अपोजिट पक्ष के वकील रहे हैं, बचाव पक्ष के वकील रहे हैं, अ, राहुल त्यागी, अ, ऑगस्टा वेस्टलैंड और कोल स्कैम जैसे मामलों में आरोपियों की तरफ से CBI के खिलाफ पेश हो चुके हैं। तो उनसे मैंने यही दोनों सवाल पूछा, उन्होंने क्या कहा आप भी सुनिए।
इस केस का investigation Delhi police, police station Lodhi road को करना चाहिए।
यह बात सही है कि CBI भी इस जुरिस्डिक्शन को क्लेम कर सकती है, पर यह अक्सर नहीं किया जाता है। और जहां तक प्रोप्राइटी का सवाल है, क्योंकि एक्यूज्ड एक एम्प्लॉय है CBI का, तो उसका इन्वेस्टिगेशन CBI करे, यह प्रोप्राइटी के खिलाफ है। Propriety demands that the investigation should be done by an independent agency and here you have an agency which is available to you. Delhi police का थाना आपके ऑफिस के बिल्कुल बगल में है, आप और उनका इन्वेस्टिगेशन करने का पूरा अधिकार है। यहाँ तक कि मेरा कहना है कि पहला अधिकार उनका है और प्रोप्राइटी के हिसाब से ये, ये काम दिल्ली पुलिस को इसकी जांच सौंपी जानी चाहिए। दूसरा सवाल आपका यह है कि क्या चार दिन की डिले एक बड़ी गलती है? जी हाँ, मेरा ये मानना है कि चार दिन, अगर चार दिन तक इस केस को रजिस्टर नहीं किया गया, जो कि एक कॉग्निजेबल और नॉन बेलेबल ऑफेंस है, तो ये एक बहुत बड़ी लापरवाही है and higher officials of CBI should explain why this has so happened.
जी हाँ, तो ये थे राहुल त्यागी जो बता रहे थे कि इस मामले में CBI का जुरिस्डिक्शन जरूर बनता है, लेकिन बेहतर होता कि निष्पक्ष जांच के लिए इस मामले को लोकल पुलिस को हैंडओवर कर दिया जाता और CBI की तरफ से पांच दिनों का जो वक्त लगा है वो CBI की तरफ से एक लापरवाही है। इस मामले में इतनी लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। तो ये, ये, ये जो घटना है, ये घटना 24 तारीख को CBI के बीएफएससी में, जो कि पांच फिफ्थ फ्लोर पर है, CBI में जो बीएफएससी यूनिट है, बैंक फ्रॉड और सिक्योरिटी सेल जिसको कहते हैं बीएफएससी को, ये फिफ्थ फ्लोर पर है CBI में। उस वहीं पर एक कॉन्ट्रैक्चुअल महिला कर्मचारी के साथ CBI के हेड कांस्टेबल ने 24 सितंबर को बदसलूकी की, उसके साथ बदतमीजी की और उसके बाद CBI की एंटी करप्शन ब्रांच जो दिल्ली यूनिट है उसने पांच दिनों का वक्त लगा दिया। उनतीस तारीख को, 29 सितंबर को इस मामले में एफआईआर दर्ज की। तो जाहिर तौर से देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी, जिसकी तस्वीर, जिसका वीडियो आप हमारे स्क्रीन पर देख रहे हैं, state of the art building है, ये लोधी रोड स्थित हेडक्वार्टर्स है CBI का। वहीं 24 सितंबर को एक घटना होती है जिसमें एक महिला के साथ बदसलूकी होती है, उसके साथ छेड़छाड़ होती है, उसमें CBI कार्रवाई भी करती है, लेकिन फिर भी CBI की कार्रवाई पर सवाल खड़े होते हैं। तो आपने कानून के जानकारों की राय सुनी और यही थी हमारी आज की ब्रेकिंग news, यही थी हमारी आज की स्पेशल स्टोरी। अगली बार कुछ वक्त के बाद हम एक बार फिर से एक दिलचस्प खबर, एक ब्रेकिंग news के साथ आपके सामने पेश होंगे। तब तक के लिए आपसे ये अनुरोध किए जाते हैं कि अगर ब्रेकिंग news विद नीतीश के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर दिखाई गई ये खबर अगर आपको पसंद आई हो तो काइंडली हमें लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगली बार तक के लिए नमस्कार।